पहाडी शेत्रों से लगातार एक्सिडेंट की घटनाएं सामने आ रही हैं जिसमें लोग अपनी जान गवा रही हैं ऐसी ही दुखत खबर नैनिताल जिले के मुक्तेश्वर थाना शेत्र से आ रही है जहां एक कार खाई में गिर गई कार के खाई में गिरने से शराब कारोबारी के वहां सर्विस करने वाले शक्स की मौके पर ही मौथ हो गई जानकारी के अनुसार ये घटना रात की है घटना के सूचना दोपहर के वक्त ग्रामीडों ने पुलिस को दी जिसके बाद कार को बमश्किल सड़क पढ़ लागया गया चालक मुपती इश्वे में शराब की दुकान पर पहले कारे करता था और वो साड़े नौब बजे दुकान बंद करके अपने घर लोट रहा था कि अचानक कार अनियंत्रत हो गई और खाई में गिर गई जिसका किसी को पता नहीं चला आज दोपहर घटना का पता चलने के बाद उसके शव को पोस्ट मॉटम के लिए भीजा गया है तो बता दे इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है नैंताल जिले के मुक्तेश्वर थाना शेत्र से जहां एक कार खाई में गिर गई कार के खाई में गिरने से शराब कारोबारी के वहां सर्विस करने वाले शक्स की मौके पर ही मौत हो गई है